तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का JOBGAR STUDY चैनल में एक बार फिर से। तो आज के इस वीडियो में हम ह्यूमन Nervous System की सेकंड पार्ट करने वाले। तो आपको याद होगा पहले पार्ट में हमने 10 इंपॉर्टेंट सवाल देखे थे और आज के इस पार्ट में बाकी के 10 इंपॉर्टेंट सवाल देखने वाले। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए पहला सवाल आप देख लीजिए ग्यारह नंबर, दस सवाल हम कर रखे हैं। अब यहाँ से हम और दस सवाल आज के इस वीडियो में देखेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ऐसा सवाल आपने शायद ही कहीं देखा होगा और थोड़ी टफ लेवल की सवाल है, ठीक है। तो वीडियो का आप अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आपका यहाँ पे, the human nervous system is capable of wide range of function, what is the basic unit of nervous system. आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है, बताया जा रहा है यहाँ पे कि ह्यूमन की जो Nervous System है वो वाइड रेंज ऑफ फंक्शंस को क्या करते हैं दोस्तों, कवर करते हैं, कैपेबल होती है उसको कंट्रोल करने के लिए, है कि नहीं। तो आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि बेसिक यूनिट क्या होती है Nervous System की। Nervous System तो सारे चीज़ को कंट्रोल करता है, जैसे कि आपको पता है सेंसेशन हो, मूवमेंट हो, फीलिंग हो किसी चीज़ का, ठीक है, और सारे सारे जितने न्यूरल पाथवे तो सारी चीज़ को कंट्रोल करता है, आपको पता है यहाँ पे Nervous System, ठीक है। तो Nervous System जो होती है उसकी बेसिक यूनिट क्या है, यानी कि functional unit of nervous system is what, आपको इस सवाल ने ये पूछा है। तो दोस्तों हमने इसके बारे में पहले भी जान रखा है कि इसका फंक्शनल यूनिट जो होता है वो न्यूरॉन्स होते हैं। तो Nervous System के फंक्शनल यूनिट कौन हो गए, न्यूरॉन्स हो गए। तो अब यहाँ पे ऑप्शन में ग्लायल सेल्स भी दिया गया, तो ग्लायल सेल्स के बारे में ये जान जाइए ये क्या होती है दोस्तों, न्यूरॉन के सराउंडेड में ये रहती है, ठीक है। न्यूरॉन्स के सराउंडेड में ये सेल्स होते हैं और यही न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कराते हैं। न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं किसको, इस, इस न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं किसको दोस्तों, न्यूरॉन्स को। और साथ ही साथ इसको क्या देते हैं दोस्तों, स्ट्रक्चरल सपोर्ट भी देते हैं, स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल सपोर्ट, ठीक है, स्ट्रक्चरल सपोर्ट भी देता है। अब देखिए मेनिंजेस क्या होती है। मेनिंजेस की अगर जो हम बात करें दोस्तों तो ये क्या होती है, एक तरह के मेम्ब्रेन होती है जो कि कवर करती है स्पाइनल कॉर्ड के सामने ब्रेन को, ठीक है। ये मेनिंजेस क्या है दोस्तों, एक तरह का मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये ब्रेन को कवर करती है और स्पाइनल कॉर्ड को, ठीक है, एसपी लिख देता हूँ स्पाइनल को, स्पाइनल कॉर्ड, ओके। तो अच्छे से याद रखिएगा। तो हमने क्या जाना है यहाँ पे कि Nervous System की बेसिक यूनिट और फंक्शनल यूनिट क्या होती है, न्यूरॉन्स होती है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। यहाँ पे पूछा जा रहा है neuron cell is made up of which of the following part. जैसे कि हमने यहाँ पे न्यूरॉन सेल पहले से बना के रखा है, ये बस। तो आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि न्यू, न्यूरॉन सेल जो होते हैं वो किस किस चीज़ों की बने हुए रहते हैं, उनमें कौन कौन से पार्ट पाए जाते हैं। तो हमने देखा है दोस्तों एक्सोन होते हैं, जिसकी एक्सोन हो गई हमारी, फिर हमने देखा डेंड्राइट होती है, डेंड्राइट हो गई, और न्यूक्लियस होती है, तो ये आपके न्यूक्लियस हो गई। तो न्यूरॉन सेल में हमने क्या देखा, तीनों के तीनों चीज़ देखा, इसलिए ऑप्शन डी हमने यहाँ पे करेक्ट किया क्योंकि ये तीनों चीज़ होती है। साथ ही यहाँ पे नर्व सेल भी देखने को मिलते हैं कि नहीं, नर्व एंडिंग इसको हम कहते थे, याद होगा आपको, हमने लास्ट वीडियो में भी ये चीज़ आपको बताया था। तो आपको यहाँ पे देखने को मिल गया कि न्यूरॉन सेल सेल के अंदर तीन तीन इंपॉर्टेंट पार्ट होती है, axon, dendrite and nucleus. Okay, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। तो आइए दोस्तों यहाँ पे हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं। इस सवाल में आपको पूछा जा रहा है neurons come in which different type, neurons कितने प्रकार के आते हैं, ये आपके सवाल में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो न्यूरॉन्स की जो हम बात करें दोस्तों तो on the basis of their function neuron को बांटा गया तीन प्रकार में, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं on the basis of their function, on the basis of their function they are divided to three part.
ठीक है, थ्री पार्ट में इसको बांटा गया है। जैसे कि पहला आपका हो गया दोस्तों, यहाँ पे पहला हो गई आपकी जिसको हम कहते हैं सेंसरी, सेंसरी। तो दूसरा पार्ट का नाम है मोटर। और हम तीसरे पार्ट का बात करें तो इसको दोस्तों कहा जाता है इंटर, इंटर न्यूरॉन्स। याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे कि on the basis of their function, function के आधार पे न्यूरॉन्स को तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला हो गया आपका सेंसरी, दूसरा हो गया मोटर, तीसरा हो गया इंटर न्यूरॉन्स। तो यहाँ पे आपके ऑप्शन पे यहाँ पे दिया गया है दोस्तों on the basis of different type, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको सेंसरी दिया गया, मोटर दिया गया, स्केलेटल नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि ऑप्शन ए और बी यहाँ पे सेटिस्फाई करें, इंटर न्यूरॉन्स भी होते हैं, ये आपको याद करने के लिए मैंने यहाँ पे एडिशनल चीज़ें आपको दी हैं। तो आप ऑप्शन यहाँ पे डी चूज करेंगे क्योंकि ए और बी तो आपको सेटिस्फाई कर रहा है ना आंसर को, तो इसलिए आपने यहाँ पे देखा न्यूरॉन्स को सेंसरी, मोटर और इंटर न्यूरॉन्स के पार्ट में पार्ट बांटा गया, तीन पार्ट में। ऑन द बेसिस ऑफ किस बेसिस पे बांटा गया दोस्तों, उसके फंक्शन के आधार पे इसको बांटा गया है। तो इस बात को आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। तो अगले सवाल पे आ जाइए दोस्तों, चौदह नंबर इस सवाल है, पूछा जा रहा है आपको यहाँ पे how do neurons communicate with one another, neuron आपस में किस प्रकार से कम्युनिकेट करते हैं, न्यूरॉन्स एक दूसरे से किस प्रकार से कम्युनिकेट करते हैं, उनकी बातचीत किस प्रकार से होती है, ये आपको सवाल में पूछा जा रहा है। कम्युनिकेशन किस प्रकार पे होते हैं, जैसे कि आपने जाना है कि ह्यूमन के बॉडी के अंदर जो Nervous System होती है उसकी फंक्शनल यूनिट न्यूरॉन्स होती है, और यही वो न्यूरॉन्स होती है जो कि एक इंपल्स को, जो इंपल्स जनरेट होती है, इलेक्ट्रिकल इंपल्स हो, केमिकल इंपल्स हो, सारे को क्या करती है दोस्तों, एक जगह से दूसरे जगह इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करने में एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन की तरफ जो इम्पल्सेस होते हैं वो ट्रांसफर होते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको पता है। अब यहाँ पे पूछा यार कि किस प्रकार से ये करते हैं, तो दोस्तों न्यूरॉन्स जो होते हैं दो प्रकार से करते हैं, एक होता है इलेक्ट्रिकली, एक होता है केमिकली, ठीक है। दोनों प्रकार से कम्युनिकेशन करता है। इलेक्ट्रिकली जो ये कम्युनिकेशन करता है, इलेक्ट्रिकल इंपल्स, इलेक्ट्रिकल इंपल्स जो ट्रांसफर होती है from one neurons to another neurons, इसको क्या कहा जाता है दोस्तों, इसको कहा जाता है एक्शन पोटेंशियल। अच्छे से याद रखिएगा, action potential, action potential, action potential कहा जाता है। यही केमिकली की बात किया जाता है दोस्तों, यहाँ पे एक टर्म आता है जिसको हम कहते हैं न्यूरोट्रांसमीटर, न्यूरोट्रांसमीटर। तो न्यूरोट्रांसमीटर क्या है दोस्तों, ये एक तरह का क्या मैसेंजर है, Facebook का मैसेंजर ऐप होता है ना, उसी प्रकार से ये एक मैसेंजर है, ठीक है। उसी प्रकार से न्यूरोट्रांसमीटर एक मैसेंजर है जो कि इन्फॉर्मेशन यहाँ से वहाँ देता है दोस्तों, किस फॉर्म में, केमिकली फॉर्म में, केमिकल के फॉर्म में, ठीक है। जैसे कि न्यूरोट्रांसमीटर के जैसे कि सेरोटोनिन हो गए, डोपामिन हो गए, ठीक है, और आपके ए ए सी ए सी एच हो गए जिसको एसिटाइलकोलिन कहते हैं, गाबा हो गई आपकी, ग्लूटामेट हो गए, ठीक है, सेरोटोनिन, हिस्टामिन, ये सारे के सारे क्या होते हैं दोस्तों, एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर है। ये सब क्या क्या है, केमिकल मैसेंजर्स है। तो यहाँ पे आपने देखा कि न्यूरॉन्स किस प्रकार से कम्युनिकेट करते हैं, इलेक्ट्रिकली करते हैं जिसको हम एक्शन पोटेंशियल कहते हैं, और केमिकली करते हैं जिसको हम न्यूरोट्रांसमीटर के मदद से करते हैं, ठीक है। न्यूरोट्रांसमीटर की मदद से, जो कि एक मैसेंजर है जो कि केमिकल को ट्रांसफर करता है यहाँ से वहाँ, ठीक है।
तो ये दो फॉर्म में न्यूरॉन्स अपनी कम्युनिकेशन करती है, इस बात को आपको याद करके रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। अगले सवाल पे आए दोस्तों, पंद्रह नंबर सवाल है यहाँ पे, what is the common neurotransmitter. Common neurotransmitter क्या होते हैं? अभी हमने आ, हमने आपको न्यूरोट्रांसमीटर के बारे में समझाया कि एक तरह का मैसेंजर है, ठीक है ना, केमिकल मैसेंजर है। अब आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं। कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर, तो कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर वो होते हैं जो कि ह्यूमन के बॉडी में पाया जाता है। दोज यानी कि those neurotransmitter neurotransmitter that are found in itself, human के बॉडी के अंदर ही पाया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं। जैसे कि दोस्तों कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर की हम बात करें तो ये हमारे एसिटाइल कोलिन, अभी अभी हमने आपको बताया था एसिटाइल कोलिन, ए सी एच कहते हैं, क्या कहते हैं इसको, एसिटाइल एसिटाइल कोलिन हो गए, ठीक है, एसिटाइल कोलिन हो गए हमारे, और नोट करते जाइएगा। दूसरा दोस्तों होती है एक मॉडिफाइड अमीनो एसिड होती है, क्या होती है, मॉडिफाइड अमीनो एसिड। तो modified amino acids, modified amino acid के अंदर दोस्तों आता है यहाँ पे हमारे glutamate, glutamate and alpha amino butyric acid, ठीक है, अल्फा अमीनो ब्यूटारिक एसिड। इसी को दोस्तों क्या कहा जाता है, इसी को कहा जाता है गाबा, ठीक है, इसी को गाबा कहा जाता है, ठीक है। इस बात को आप अच्छे से याद रखिएगा। और इसी के साथ साथ दोस्तों एक बायोजेनेटिक अमाइंस भी पाए जाते हैं, biogenetic amines, biogenetic genetic amines, ठीक है। बायोजेनेटिक अमाइंस के अंदर दोस्तों पाया जाता है जैसे कि आपका डोपामाइन हो गया, डोपामिन, डोपामाइन हो गई, सेरोटोनिन हो गई, सेरोटो, ठीक है, सेरोटोनिन हो गए और हिस्टामिन, ठीक है। तो ये पॉइंट को आप याद रखेंगे दोस्तों कि कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर वो होते हैं जो ह्यूमन के बॉडी के अंदर पाए जाते हैं, जैसे कि एसिटाइल कोलिन हो गया, एसिटाइल कोलिन, इसके बारे में हम आगे जाकर के पढ़ने वाले बहुत डिटेल में। कुछ कुछ डिजीजेज होते हैं जो इनके कमी के कारण होती है। Mode of modified amino acid हो गए जैसे कि glutamate, alpha amino butyric acid जिसको हम गाबा कहते हैं, और बायो कुछ बायोजेनेटिक अमाइंस भी होते हैं जिसको हम डोपामाइन, सेरोटोनिन और हिस्टामिन कहते हैं। तो डोपामाइन के भी कमी के कारण कुछ डिजीज होते हैं जिसके बारे में हम आगे जाकर के डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमने क्वेश्चन वहाँ पर लिए हैं तो उसी के आधार पर हम वहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट को आपको जस्ट नोट डाउन कर लेना है। पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगा, लेकिन खुद से भी स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, ठीक है। और पीडीएफ के लिए कमेंट कर दीजिएगा, मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगा। तो यहाँ पर आपको पूछा गया था what is common neurotransmitter, तो आपने यहाँ पे देखा एसिटाइल कोलिन, गाबा, सेरोटोनिन और बहुत सारी चीज़ आपने देखा। बहुत सारी चीज़ इसलिए दिया ताकि अगर जो ऑप्शन में कुछ और हो तो आप बना पाए, ठीक है, इसलिए आपको यहाँ पे दिया गया। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑल the above हो जाएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर ही थे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। चलिए दोस्तों आइए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे एक सवाल पूछा जा रहा है, acetylcholine is a neurotransmitter that provide for that provides for communication between muscles and nerves.
ठीक है। अब आपको यहाँ पे एसिटाइलकोलिन, जैसे कि हमने पता पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर के बारे में, जिसमें से एक था एसिटाइलकोलिन पहला। तो एसिटाइलकोलिन क्या है, तो इसका फंक्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर है जो कि कम्युनिकेशन करवाता है muscle and the nerves. Muscle और नर्व्स के बीच का कम्युनिकेशन करवाने में एसिटाइलकोलिन एक तरह का केमिकल मैसेंजर है। तो आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है when there is a problem between the interaction between the acetylcholine and the acetylcholine receptor sites on the muscles. आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अगर जो यहाँ पे कुछ इंटरेक्शन, दोनों की इंटरेक्शन के बीच में कमी हो जाए, किस दोनों के बीच में, एसिटाइलकोलिन और एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर साइट्स, जो कि मसल्स में रिसेप्टर साइट्स होते हैं, आपको पता है ये क्या है, दो चीज़ के बीच में कम्युनिकेशन करवाता है, कहाँ कहाँ, मसल्स और नर्व के बीच में, ठीक है। तो मसल पे जहाँ इसको कम्युनिकेशन करानी है उस साइट पे अगर जो इंटरेक्शन नहीं हो पा रही है, कुछ प्रॉब्लम हो जा रही है, तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, कौन सा कंडीशन अकर हो जाता है, ये आपको सवाल पूछा जा रहा है। तो दोस्तों एक कंडीशन होती है जिसका नाम है माइस्थेनिया ग्रेविस, ये एक कंडीशन होती है जो डेवलप हो जाती है, ठीक है। तो इस बात को आपको अच्छे से याद करके रखना है। इसमें क्या होता है, ये कंडीशन है जिसमें इम्यून सिस्टम एक एंटीबॉडी बना लेता है। अगर जो, चलिए मैं ये पॉइंट को पहले लिख देता हूँ कि माइस्थेनिया ग्रेविस क्या है, क्योंकि आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे। तो मैंने आपको बताया माइस्थेनिया ग्रेविस क्या है, इसमें क्या होता है, इन दिस लिख देता हूँ, in this condition, this condition system creates antibody, creates an antibody that attack, that attacks acetylcholine, that attacks acetylcholine receptors of the muscle cell, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे सबसे पहले याद रखना है दोस्तों कि मैंने आपको बताया माइस्थेनिया ग्रेविस एक ऐसी कंडीशन जिसमें इम्यून सिस्टम खुद का एक एंटीबॉडी बना लेता है जो कि एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर सेल, कहाँ वाली रिसेप्टर सेल दोस्तों, जो मसल मसल्स पे जो रिसेप्टर सेल है जहाँ पे दोनों को कम्युनिकेट होना है, वहाँ पे एक एसिटाइलकोलिन क्या कर देता है दोस्तों, वहाँ पे एक एंटीबॉडी बना लेता है, ठीक है। इम्यून सिस्टम एक एंटीबॉडी बना लेता है रिसेप्टर सेल में, इसके कारण दोनों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है, ठीक है। इसके कारण दोनों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है, वो आपके रिसेप्टर सेल पे जाकर के अटैक कर देता है ये एंटीबॉडी। तो एंटीबॉडी बन गया तो अब यहाँ पे कैसे दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होगी। इसी के कारण क्या हो जाता है दोस्तों, इसी के कारण यहाँ पे दिक्कत हो जाती है। तो जो इसके साथ जूझ रहा होता है उसको यहाँ पे कुछ कुछ कंडीशन देखने को मिलती है, जैसे कि ड्रूपिंग आईलिड, ठीक है। सिम्टम जो होती है, सिम्टम मैं यहाँ पे बता देता हूँ, symptoms drooping eyelid, drooping eyelid, ठीक है, ड्रूपिंग आईलिड्स। और आपके जो आइज़ के मसल होते हैं वो वीक हो जाते हैं, आइज़ मसल वीकन।
ये सारी चीज़, उसका मसल फैटिग वगैरह, ठीक है, मसल्स फैटिग, ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलते हैं। तो एक चीज़ आपको यहाँ पे समझना ही है कि मायस्थेनिया ग्रेविस क्या होती है, ऐसी कंडीशन होती है जिसमें इम्यून सिस्टम हमारा एंटीबॉडी बना लेता है जो कि अटैक कर देता है कहाँ पे दोस्तों, मसल्स के सेल के रिसेप्टर पे। अब बताइए यहाँ पे आपने समझा है कि कम्युनिकेशन होती है किसके किसके बीच में, मसल और नर्व के बीच में। अब मसल के सेल पे जब जाकर के पहले ही एंटीबॉडी बना लेगा तो दोनों के बीच में कम्युनिकेशन किस प्रकार से होगी, नहीं हो पाएगी। ये कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है तो एक डिसऑर्डर हो जाती है, उस डिसऑर्डर का नाम है मायस्थेनिया ग्रेविस। और इसमें ये सारे सिम्टम देखने को मिलते हैं, ड्रूपिंग आईलिड, आई मसल कमज़ोर हो जाते हैं और मसल फैटिग वगैरह देखने को मिलते हैं। चलिए आए दोस्तों सेवेंटीन नंबर सवाल पे पूछा जा रहा है, dopamine is an important neurotransmitter which which disease or disorder result when the neurons in the brain that produce dopamine die। अब आपको यहाँ पे सवाल पूछा जा रहा है कि डोपामाइन जिसके आपको पता है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर है जिसके अभी अभी हमने जाना था। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, आपको पूछा जा रहा है कौन सा डिजीज और डिसऑर्डर हो जाता है जब वहाँ पे ब्रेन्स पे जो न्यूरॉन्स पाए जाते हैं जहाँ से डोपामाइन प्रोड्यूस होती है वो डाई हो जाए, वो न्यूरॉन अगर जो डाई हो जाए तो यहाँ पे कौन सी डिजीज़ आ जाएगी, ये आपको इस सवाल में पूछा गया है। ठीक है, समझ में आ गया ना दोस्तों सवाल आपको। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, इसमें से दोस्तों सही आंसर है पार्किंसन डिजीज। पार्किंसन डिजीज, तो पार्किंसन डिजीज क्या होता है, पार्किंसन डिजीज क्या होता है दोस्तों, ये loss of dopamine producing brain cell, यानी कि एक ऐसा कंडीशन है यानी कि loss of dopa producing cells, यानी कि जहाँ से डोपामाइन रिसेप्टर प्रोड्यूस होगी वहाँ पे उस सेल यानी कि क्या हो जाता है दोस्तों, वहाँ पे डोपामाइन प्रोड्यूस करने में सक्षम नहीं हो पाता है, दिक्कत हो जाती है, loss of dopamine producing cell, उस सेल की कमी हो जाती है। ठीक है, पार्किंसन डिजीज में ये केस हमें देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, डोपामाइन क्या है, डोपामाइन जैसे कि आपको पता है एक तरह का केमिकल मैसेंजर होती है जो रिस्पॉन्सिबल होती है दोस्तों अपने आपके ब्रेन में सिग्नल वगैरह फैलाने के लिए। ठीक है, डोपामाइन क्या है दोस्तों, एक तरह का केमिकल मैसेंजर है जो कि ब्रेन्स में सिग्नल प्रोवाइड करवाती है। ब्रेन्स में क्या करा प्रोवाइड कराती है दोस्तों, सिग्नल्स, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स प्रोवाइड कराती है ब्रेन्स, आपको पता है ना। तो चलिए ये चीज़ यहाँ पे बताया यार। अब इसके कारण क्या होता है, तो लॉस ऑफ डोपामाइन के कारण क्या होते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है, ये सिचुएशन को थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझने की जरूरत है। तो देखिए पार्किंसन डिजीज तब होता है जब सर्टेन नर्व सेल और न्यूरॉन्स डाई हो जाता है, जैसे कि अभी अभी यहाँ पे पता चला आपको, यहाँ पे बताया गया आपके brain that produce dopamine die, अगर जो वो मर जाते हैं तो क्या होते हैं, यानी कि इसमें क्या होता है कि डोपामाइन प्रोड्यूसिंग सेल्स जो होते हैं वो नर्व सेल, ठीक है, नर्व सेल क्या हो जाते हैं, इम्पेयर्ड हो जाते हैं। नर्व सेल्स क्या हो जाते हैं, इम्पेयर्ड हो जाते हैं।
और डाई, इम्पेयर्ड और डाई हो जाते हैं। इसके कारण क्या हो जाता है दोस्तों, इसके कारण क्या हो जाता है कि आपके जो नर्व सेल होते हैं वो फायर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। नर्व सेल जो होते हैं ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, out of control nerve cell. देखिए अब जाहिर सी बात है dopamine producing cells dopamine produce नहीं कर पाएगी तो उसके जो नर्व सेल होते हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, ठीक है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। इसके कारण क्या होती है, पेशेंट जो होती है अपनी कंट्रोल यानी कि जो मूवमेंट होती है उसको कंट्रोल नहीं कर पाती जैसे वो पहले कर रहा हो, ठीक है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है नर्व सेल। क्या आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है दोस्तों, nerve cell out of control हो जाती है। इसके कारण क्या होता है, पेशेंट जो है आपकी पेशेंट जो होती है unable to unable to control their movement. समझ में आ गया ना दोस्तों। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आ, सवाल आपको पूछा गया था, dopamine is an important neurotransmitter, which disease और disorder result when the neurons in the brain that produce dopamine die. Neurons in the brain, brain पे जो न्यूरॉन्स होते हैं जो डोपामाइन प्रोड्यूस करवाते हैं, यानी कि नर्व सेल जो डोपामाइन प्रोड्यूस कराते हैं वो डाई हो जाएगी तो कौन सी डिजीज होती है, इस डिजीज का नाम है पार्किंसन डिजीज। इसमें क्या होता है कि जो ब्रेन से जो सेल जो होती है डोपामाइन प्रोड्यूस करती है वो कब उसकी कमी हो जाती है, लॉस ऑफ डोपामाइन हो जाती है, ठीक है, डोपामाइन की कमी हो जाती है। इसमें क्या होती है कि नर्व सेल अब क्या होती है, डोपामाइन की कमी के कारण आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं और जो पेशेंट इस कंडीशन को झेल रहा हो वो अपने मूवमेंट को कंट्रोल नहीं कर पाता। मूवमेंट मतलब समझ रहे हैं ना दोस्तों, मूवमेंट किसी भी इंसान का जो मूवमेंट होता है उस मूवमेंट को कंट्रोल नहीं कर पाता है और आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है नर्व सेल। तो उस इंसान जैसा पहले नॉर्मल मैनर में अगर जो कंट्रोल कर पा रहा होगा मूवमेंट, नॉर्मल मैनर में मूवमेंट हो रही हो, तो अब वो नॉर्मल मूवमेंट में नहीं होगा, ठीक है। इस बात को आपको यहाँ पे अच्छे से समझ के रखनी है। तो समझ गए ना, पार्किंसन डिजीज अच्छे से याद रखिएगा, सवाल पूछा जा सकता है आपको। तो चलिए दोस्तों आइए एटीन्थ नंबर सवाल पे। यहाँ पे कहा जा रहा है certain metabolic diseases can affect the nervous system. कुछ मेटाबॉलिक डिजीजेज है जो कि आपके Nervous System पे अफेक्ट पड़ता है, प्रभावित पड़ता है, ठीक है। तो जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर ले, ले लीजिए, people with diabetes can develop a nervous system problem. जो पीपल्स होते हैं जिनको डायबिटीज़ होते हैं उनके अंदर Nervous System प्रॉब्लम आ जाते हैं, जिसको डायबिटिक न्यूरोपैथी कहा जाता है। तो आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कौन सी सिस्टम सिम्टम होती है डायबिटिक न्यूरोपैथी की। आपको यहाँ पे कहा जा रहा है कुछ ऐसा मेटाबॉलिक डिजीज है जो कि Nervous System पे अफेक्ट पड़ता है, तो उस पे से एक एग्जांपल के तौर पे ले लिया गया है डायबिटीज़। तो डायबिटीज़ क्या होता है, Nervous System पे दिक्कत पैदा कर देता है, जिस दिक्कत का नाम है डायबिटिक न्यूरोपैथी। तो आपको पूछा जा रहा है कि डायबिटिक न्यूरोपैथी के सिम्टम्स बताइए, सिम्टम्स क्या होते हैं ये आपको पूछा जा रहा है, ठीक है। तो जो न्यूरोपैथी होती है दोस्तों, डायबिटिक न्यूरोपैथी, ये हम यहाँ पे बात करें तो दो प्रकार के दो प्रकार के न्यूरोपैथी के बारे में बात हम कर लेते हैं, ठीक है। तो न्यूरोपैथी के बारे में हम बात कर रहे हैं, न्यूरोपैथी, ठीक है, डायबिटिक ही डायबिटिक ही लिख देते हैं, ठीक है, डायबिटिक न्यूरोपैथी। तो दोस्तों दो प्रकार की हो गई, एक हो गई हमारे पहली, हम यहाँ पे लिख लेते हैं पेरीफेरल, पेरीफेरल न्यूरोपैथी, न्यूरोपैथी, पेरिफेरल न्यूरोपैथी क्या होती है? तो दोस्तों इसमें क्या होती है, पेन होती है। कहाँ कहाँ पेन होती है? पेन और लॉस ऑफ फीलिंग, पेन और लॉस ऑफ फीलिंग कौन कौन से पार्ट में दोस्तों? जैसे कि आपके टोज हो गए, ठीक है, फीट हो गए, लेग्स हो गए, ठीक है, आर्म्स हो गए आपके आर्म्स, ठीक है नहीं, हैंड्स हो गए आपके हैंड्स। तो ये सारे पार्ट में दोस्तों पेन होगी और लॉस ऑफ फीलिंग होगी, यानी कि आपको पता ही नहीं चलेगी कि क्या चल रहा है उंगलियों में, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, आप यानी कि फीलिंग नहीं कर पाओगे, ठीक है, जो आ, जो कुछ वहाँ पे हो रहा है तो फील नहीं कर पाओगे। और पेन होते हैं ये सारे पार्ट में क्या होती है, पेन होती है, ठीक है। तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी के अंदर ये आ गया। दूसरा यहाँ पे हम दो, दोस्तों नोट डाउन कर लेते हैं। एक हो गया आपका ऑटोनोमिक, ऑटोनोमिक न्यूरोपैथी। इसके अंदर क्या आता है दोस्तों? इसके अंदर आता है चेंजेस इन डाइजेशन, डाइजेशन में बदलाव आ जाता है, ठीक है। हाँ, चेंजेस इन डाइजेशन ही लिख लेते हैं ज़्यादा से। चेंजेस इन डाइजेशन, बॉवेल्स, ठीक है, बॉवेल्स हो गए आपके, डायरिया वगैरह देखने को आपको मिल जाएगी यहाँ पे। कॉन्स्टिपेशन, देखिए चेंजेस इन डाइजेशन, डाइजेशन में बदलाव का मतलब ही होता है कॉन्स्टिपेशन और डायरिया, ये सारी चीज़ ये डाइजेशन की ही रिलेटेड दिक्कतें हैं, है कि नहीं। अब यहाँ पे और क्या हो जाते हैं आपके यहाँ पे ब्लैडर फंक्शन में दिक्कत हो जाती है, ठीक है, सेक्सुअल रिस्पॉन्स में भी दिक्कत हो जाती है, सेक्सुअल रिस्पॉन्स, सेक्सुअल रिस्पॉन्सेज में भी दिक्कतें आ जाती है। इट ऑल्सो अफेक्ट, अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इट ऑल्सो अफेक्ट, ये कहाँ पे प्रभाव पड़ता है, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा इस सेंटेंस को। It also affect the nerve, कौन से नर्व, कौन से nerve, it also affect the nerve that serve, that serve heart, दिल पे, एंड ब्लड प्रेशर, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो ये उस पार्टिकुलर नर्व पे भी इफेक्ट पड़ता है जो कि हार्ट के लिए पास है, जो नर्व होती है हार्ट के लिए उस पर भी इफेक्ट करवाता है और ब्लड प्रेशर वगैरह में भी दिक्कत आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें हमने देखा डायबिटिक न्यूरोपैथी के कुछ सिम्टम। पेरिफेरल न्यूरोपैथी में हमने देखा कि पेन और लॉस ऑफ फीलिंग हो जाती है toes, feet, leg, arms, hands में। ऑटोनोमिक न्यूरोपैथी में आपने देखा कि डाइजेशन में बदलाव हो जाती है, बॉवल, सेक्सुअल रिस्पॉन्स में दिक्कत हो जाती है और साथ ही साथ ही वो उस पार्टिकुलर नर्व में भी दिक्कत डाल देता है, इफेक्ट कर देता है जो कि हार्ट को सर्व कर रही हो और ब्लड प्रेशर में दिक्कतें। यहाँ पे हमने देखा कि आपको यहाँ पे सिम्टम पूछे गए थे तो कॉन्स्टिपेशन और डायरिया, जैसे कि हमने बताया चेंजेस इन डाइजेशन, तो ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है। रैपिड हार्ट बीट, अब देखिए ब्लड प्रेशर में दिक्कत होगी, उस नर्व पे दिक्कत करेगी तो जाहिर सी बात है हार्ट एंड ब्लड प्रेशर आपस से रिलेटेड है, तो यहाँ पे रैपिड हार्ट बीट भी हो सकती है। पेन इन फीट, हमने यहाँ पे पहले ही पे पेरिफेरल न्यूरोपैथी में पढ़ लिया था, पेन होती है कहाँ पे दोस्तों, फीट में, लेग, टोज, सारी चीज़। तो यहाँ पे देखेंगे तो तीनों तीनों ऑप्शन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, यानी कि ऑल the above इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है।
चलिए चलिए दोस्तों आइए यहाँ पे 19 नंबर सवाल भी देख लीजिए। सेरेब्रल पाल्सी की इफेक्ट है neurons in which part of the body. यहाँ पे एक टर्म है दोस्तों सेरेब्रल पाल्सी, आ, ये कौन से न्यूरॉन्स पे अफेक्ट करता है, जो कि हमारे बॉडी के कौन से पार्ट में ऐसा न्यूरॉन्स होता है जो कि सेरेब्रल पाल्सी अफेक्ट करता है। सबसे पहले समझिए सेरेब्रल सेरेब्रल पाल्सी का मतलब। तो सेरेब्रल पल्सी दोस्तों एक तरह का टर्म है, ठीक है। सेरेब्रल पल्सी क्या है, एक तरह का टर्म है जो कि यूज़ किया जाता है क्रोनिक डिसऑर्डर को डिस्क्राइब करने के लिए। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं it is a term, it is a term describe chronic disorders. Chronic disorders के लिए दोस्तों ये एक टर्म है जो यूज़ किया जाता है सेरेब्रल पाल्सी, पाल्सी, ठीक है, क्लियर है। अब आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि सेरेब्रल पल्सी ऐसे कौन से न्यूरॉन्स पे अफेक्ट करता है और वो न्यूरॉन्स बॉडी के कौन से पार्ट पे पाए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे टर्म सबसे पहले देखिए सेरेब्रल। अब आप हमें बताइए कि सेरेब्रल कहाँ पाया जाता है, सेरेब्रल कौन सी पार्ट है, तो आप चिल्ला के बोलेंगे सर ब्रेन की पार्ट होती है सेरेब्रल, तो सीधा आंसर तो आपके यहाँ पे ब्रेन ही बन गई, है कि नहीं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ समझ जाए कि ये जो कंडीशन है, ठीक है, ये जो कंडीशन है सेरेब्रल पाल्सी, ये कौन से पार्ट को अफेक्ट करता है और किस चीज़ में बदलाव आ जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे एक याद रख लीजिएगा, दैट अफेक्ट, वो पार्ट जो अफेक्ट करती है, किस चीज़ पे अफेक्ट करती है, कंट्रोल, कंट्रोल ऑफ, ठीक है, हमारे जो मूवमेंट होती है उसके कंट्रोल पे अफेक्ट करती है सेरेब्रल पाल्सी, ठीक है। इस तरह के डिजीज़ जो होती है वो कौन से पार्ट पे अफेक्ट करती है, that affect control of the movement. तो इसको अच्छे से याद रख लीजिएगा आप थोड़ा, ठीक है। uh, एक और सवाल देख लीजिए, question number twenty, which of the following is a genetic disease that cause neurons in the brain to waste away and die. ऐसा कौन सा डिजीज होती है जो कि एक प्रकार की जेनेटिक डिजीज होती है। तो सबसे पहले आप समझ लीजिए जेनेटिक डिजीज क्या होती है। जेनेटिक डिजीज वो डिजीज होता है जो कि आपके पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में चले जाए, यानी कि मान लीजिए कोई पेरेंट है उसके तीन से चार जो चिल्ड्रन है, ऑफस्प्रिंग है, तो जाहिर सी बात है दो से तीन में ये जेनेटिक डिसऑर्डर जरूर जाएगी। तो जेनेटिक डिसऑर्डर का मतलब ये होता है कि फ्रॉम पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग ये जेनेटिकली म्यूटेशन के थ्रू ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। तो दैट को अब ये तो आप समझ गए जेनेटिक डिजीज का क्या होती है। आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है which of the following is the genetic disease that cause neurons in the brain to waste away, यानी कि जो ब्रेन में न्यूरॉन्स जो होते हैं वो धीरे धीरे वेस्ट हो जाती है और न्यूरॉन्स क्या होती है दोस्तों, डाई होने लगते हैं, न्यूरॉन्स मरने लग जाते हैं। तो ऐसा कौन सा डिजीज है जेनेटिक डिजीज? तो दोस्तों इस डिजीज का नाम है हंटिंगटन डिजीज। तो अच्छे से याद रखिएगा हंटिंगटन डिजीज। हंटिंगटन डिजीज क्या होता है दोस्तों, ये एक तरह का genetically programmed degeneration of brain neuron, ठीक है। यानी कि हम यहाँ पे लिख लेते हैं genetically programmed, genetically programmed degeneration.
Degeneration of brains neuron, ठीक है। ब्रेन के अंदर जो न्यूरॉन पाया जाता है उसकी जेनेटिकली डीजनरेशन होती है, उसी वो कौन सी कंडीशन में होती है, हंटिंगटन डिजीज़ में। तो ये चीज़ आप अच्छे से समझ गए। इसके कारण क्या हो जाती है, तो इसके कारण क्या होती है, इसके कारण अगर जो पार्टिकुलरली डीजनरेशन हमेशा हमें देखने को मिलेगी अगर जो ब्रेन से न्यूरॉन्स की, तो आपके ब्रेन जैसे कि आपको पता है न्यूरॉन्स की कमी हो जाएंगी ब्रेन से, तो अनकंट्रोल मूवमेंट हो जाएंगे। सिम्टम की बात बात कर लेते हैं, ठीक है। Symptom symptom uncontrol movement, uncontrolled, ठीक है, अनकंट्रोल मूवमेंट्स आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे गाइस बात किया इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ में दिक्कत आ जाएगी, इमोशनल डिस्टर्बेंस हो जाएगा, इमोशनल डिस्टर्बेंस, इमोशनल डिस्टर्बेंस। अब देखिए ये तो चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिए यहाँ पे हमने आपको बताया था कि ये जो डिजीज़ है ये एक तरह का जेनेटिकली डिजीज़ है। ये किस प्रकार से ट्रांसफर होगा दोस्तों, इट पास, हम यहाँ पे लिख देते हैं it passed from parents to offsprings mutation in, ठीक है, जीन में म्यूटेशन के थ्रू नॉर्मल जीन में, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, mutation in normal gene, normal gene में म्यूटेशन हो जाएगा, नॉर्मल जीन में म्यूटेशन होकर के पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में ये ट्रांसफर हो जाएगी, ठीक है। तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझ गए दोस्तों। तो बस इसी के साथ हम इस वीडियो को आज यहाँ पे एंड करते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों देखने के लिए। यहाँ पे हमारा दो पार्ट कंप्लीट हो गया, टोटल हमें पचास क्वेश्चन देखने हैं, तो जरूर हम देख लेंगे धीरे धीरे करके। और बाकी के जो दो पार्ट आएंगे वो पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन के आएंगे। तो दोस्तों बस थोड़ा सा सब्र बनाए रखिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ही अच्छी एक्सप्लेनेशन आपको दूंगा, एक्सप्लेनेशन, और जो सवाल हम आपको देते हैं ऐसा सवाल आपको हर जगह नहीं मिलेगी, ठीक है। सब जगह आपको बस लूसेंट वूसेंट के जीके लेकर के छाप करके पढ़ाया जाएगा, लेकिन दोस्तों हम कुछ अलग करना चाहते हैं आपके लिए, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों, क्वेश्चन बहुत जगह से छानना पड़ता है, तब जाकर के ये काम हम कर पाते हैं, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को लाइक करिएगा, लाइक करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अपने दोस्तों में शेयर करेगा। एंड इस प्रकार की आ, हम मेहनत आपके लिए कर रहे हैं तो उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा क्लोज हम टेन के के, तो जल्दी से जल्द कंप्लीट करवा दीजिएगा। इस साल के एंड तक हमें जैसे भी टेन के पहुँचनी है, ठीक है। तो चलिए गाइज सेवन के हो चुकी है, टेन के से बहुत ज़्यादा क्लोज है, तो हमें टेन की जल्दी से जल्द पहुंचना है, ठीक है। तो thank you so much guys, इसी प्रकार से हमारे साथ बने रहिएगा और बेल आइकन को जैसे भी ऑल पे कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियोस डालूँ, जब भी पोस्ट डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाएगी। चलिए गाइज चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।